नमस्कार, स्वागत है आपका स्टार्ट इन्वेस्टर में। दोस्तों, कई बार गवर्नमेंट की एक छोटी सी घोषणा से या छोटे से अनाउंसमेंट से कई शेयर में बहुत अच्छी उछाल आ जाती है, कई Stocks के अंदर जो है गिरावट भी आ जाती है। आज ऐसे ही एक शेयर के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं जिसका नाम है IRCTC। IRCTC लगभग जहाँ तक मुझे याद है 2019 में, लगभग 2018-19 में इसका जो है आईपीओ आया था। आईपीओ का जो फ्लोर प्राइस रखा गया था लगभग तीन सौ रुपये के अराउंड था, लेकिन इसकी लिस्टिंग ही मेगा लिस्टिंग हुई थी और इसने अपने शेयर होल्डर को बहुत ज़बरदस्त रिटर्न्स बना के दिए थे। ये कंपनी जो है लगभग तिरसठ सौ रुपये का हाई जो है टच कर चुकी है अपने लाइफ टाइम में। अभी जो ये शेयर आपको छः सौ चौरानवे रुपये का दिख रहा है, वास्तव में ये छः सौ चौरानवे रुपये का नहीं, लगभग पैंतीस सौ रुपये का ये शेयर है। ऐसा क्यों? क्यों? क्योंकि IRCTC ने अपने शेयर होल्डर को वन इस टू फाइव के रेशियो में स्प्लिट दिया था, यानी कि दस रुपये की फेस वैल्यू को दो रुपये में कन्वर्ट कर दिया था। इसलिए शेयर होल्डर को एक शेयर के बदले पाँच शेयर मिले थे और उसी रेशियो में जो कंपनी का शेयर का करंट मार्केट प्राइस था वो भी रिड्यूस हो गया था। तो दोस्तों, रिटर्न्स के मामले में तो इस कंपनी ने आसमान को छुआ है, खुद आप लोग भी ये चीज़ जानते होंगे। अब हाल ही में पिछले एक दो दिन में एक न्यूज़ आई थी गवर्नमेंट के OFS को लेके, जिसके चलते रेलवे का जो ये शेयर है बहुत ज़्यादा नीचे गिरता हुआ दिखाई दे रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है वो भी आप लोगों को बताएंगे आगे बढ़ने से पहले। लेकिन दोस्तों, एक चीज़ मैं ज़रूर कहना चाहूँगा कि अगर अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में जो बेल का आइकन उसे प्रेस कर लीजिए। और एक चीज़ मैं ज़रूर कहूँगा कि वीडियो को लाइक करने में बिल्कुल भी कंजूसी मत कीजिएगा। तो यहाँ पे अगर आप लोग देखेंगे, प्रमोटर के पास 67% की शेयर होल्डिंग है प्रमोटर की। यहाँ पे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जो हैं यहाँ पे प्रमोटर हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। FII के पास साढ़े पाँच प्रतिशत, टी I I साढ़े पाँच प्रतिशत और पब्लिक के पास इक्कीस प्रतिशत की शेयर होल्डिंग है। तो शेयर होल्डिंग तो कंपनी का काफ़ी अच्छा है। पचपन हज़ार करोड़ रुपए का मार्केट कैपिटलाइजेशन है IRCTC का। आंकड़े बहुत ही स्ट्रॉन्ग हैं कंपनी के। R O C fifty one percentage का, रिटर्न ऑन इक्विटी 39% का, रिजर्व्स जो है 2000 करोड़ से ज़्यादा के, डेट मात्र 178 करोड़ रुपए का, तो ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी।
Dividend yield 0.50 percentage की है। अगर पैट देखा जाए 226 करोड़ रुपए का, प्रॉफिट ग्रोथ 111% की है। तो कंपनी के आंकड़े अच्छे हैं। गवर्नमेंट ने कहा है कि एक OFS हम लोग लेके आ रहे हैं आज, यानी कि 15 तारीख को और 16 तारीख को, जिसमें कि गवर्नमेंट जो है अपना स्टेक डाइल्यूट कर रही है IRCTC के अंदर। अब मुझे ये नहीं पता कि अगर आप एक LONG TERM के इन्वेस्टर हैं जिन्होंने कि Investment किया है IRCTC के अंदर, इसके फंडामेंटल्स को देख के, इसके बिजनेसेस के वर्टिकल्स को देख के, तो आप एक मात्र OFS से इतना क्यों घबरा रहे हैं? क्यों आज IRCTC के Share के अंदर इतनी ज़बरदस्त गिरावट देखने के लिए मिल रही है? लगभग 5 से 6% के करीब जो है IRCTC का Share गिरा हुआ है। मैं कहूँगा अगर OFS, यहाँ पे अगर मैं आप लोगों को एग्जांपल भी दूंगा, एक्सिस बैंक के अंदर भी अभी हाल ही में गवर्नमेंट ने डाइवेस्ट किया था, अपनी शेयर होल्डिंग रिड्यूस की थी। और ये सब चीज़ें जो हो रही हैं वो हो रही हैं गवर्नमेंट का जो फाइनेंशियल ईयर 23 तक डाइवेस्टमेंट का टारगेट है उसको मद्देनज़र रखते हुए गवर्नमेंट अपनी जो है पब्लिक कंपनियों के अंदर अपनी शेयर होल्डिंग रिड्यूस कर रही है, पैसा यहाँ से अर्न कर रही है। अब आप खुद सोचिए कि आप एक बहुत बड़े क्या हैं, बिजनेसमैन हैं, आप एक स्टार्टअप के अंदर Investment करते हैं, स्टार्टअप ग्रो होते होते बहुत बड़ी कंपनी बन जाता है, तो आप वहाँ पे अगर अपने शेयर्स बेचना चाहें तो उसमें बुरी क्या बात है। आप बेचना चाहते हैं, प्रॉफिट बनाना चाहते हैं, हर कोई प्रॉफिट बनाना चाहता है, तो गवर्नमेंट भी तो यहाँ पे प्रॉफिट बना रही है। उसने बना चुकी है प्रॉफिट, उसने एक छोटी सी कंपनी को बहुत बड़ा बनाया, अब वहाँ पे ऑफर फॉर सेल मतलब अपनी शेयर्स को वो बेच रहे हैं, तो इसमें बुरी क्या बात है। तो मुझे लगता है कि किसी को भी इतना घबराने की बात यहाँ पे OFS को लेके नहीं घबराना चाहिए। सात सौ तैंतीस रुपये पे यस्टरडे इसकी क्लोजिंग हुई थी और आज फ्लोर प्राइस जो इसका रखा गया है OFS का छः सौ अस्सी रुपये पर Share के करीब रखा गया है और इसीलिए आज इसका Share प्राइस आप लोगों को इसी प्राइस के आसपास घूमता हुआ नज़र आ रहा है। गवर्नमेंट लगभग यहाँ पे पाँच परसेंटेज Share जो है ऑफलोड करने वाली है और 2720 करोड़ रुपए यहाँ अर्निंग होगी कंपनी की एस्टिमेट ऐसे लगाए जा रहे हैं। लगभग 4 करोड़ इक्विटी शेयर्स जो हैं ऑफर किए जाएंगे OFS के तहत, जिसमें से कि रिटेल और नॉन रिटेल दोनों के लिए डेट्स अलग-अलग हैं। 15 दिसंबर यानी कि आज नॉन रिटेल के लिए डे रखा गया है और 16 दिसंबर यानी कि टुमारो यहाँ पे रिटेल कैटेगरी के लिए, जिसमें आप और हम सब आते हैं, उनके लिए ये जो है ऑफ़र रखा जाएगा। तो मैं कहता हूँ अगर आपको ऑफ़र में पार्टिसिपेट करना है तो पार्टिसिपेट कीजिए। अगर आप इसके LONG TERM के इन्वेस्टर हैं तो घबराने की बात नहीं है। सस्ते प्राइस पे अगर आप लोगों को ये शेयर मिल रहा है तो लंबे टाइम के लिए उठाइए। इसके वर्टिकल्स देख लीजिए। अगर इंडियन रेलवे की कोई भी ट्रेन आपको बुक करनी है तो आपको इसी के प्लेटफॉर्म से गुजरना होगा IRCTC के। ट्रेन के अंदर जो खाना बनता है वो यही प्रोवाइड करता है। ट्रेन के अंदर जो पानी मिलता है, रेल नीर आप लोगों ने देखा होगा, वो यही दे रहा है। हॉस्पिटैलिटी सेक्टर में कंपनी काम कर रही है। इवन इसके थ्रू आप होटल वगैरह बुक भी कर सकते हैं IRCTC के प्लेटफॉर्म को यूज़ करते हुए। तो बिज़नेस के वर्टिकल्स जो इसके काफ़ी अच्छे हैं और अभी भी मोनोपोली बिजनेस है ये। जी हाँ दोस्तों, मोनोपोली बिजनेस है, यानी कि इंडियन रेलवे में जो है बुकिंग के लिए केवल एक ही प्लेटफॉर्म है, मतलब जो लास्ट तक आपको जाना है। इवन आप किसी थर्ड पार्टी प्लेटफॉर्म पे जा सकते हैं, लेकिन लास्टली वो आपको IRCTC की वेबसाइट से ही टिकट करके देते हैं। तो ये मैं कहना चाह रहा हूँ कि कंपनी अच्छी है, केवल OFS के चलते बिकवाली में आप लोगों को जो है मुझे लगता है जाना नहीं चाहिए। तो ये तो रहा था पहला शेयर। और गवर्नमेंट का मैं टारगेट भी आप लोगों को बता दूं, ₹65,000 करोड़ रुपए का इनका टारगेट है डाइवेस्ट करना पब्लिक कंपनियों में। और जो मैंने कहा था कि एक्सिस बैंक, तो एक्सिस बैंक के अंदर भी जो है गवर्नमेंट ने यहाँ पे बिकवाली की थी। ये तो रही पहली इन्फॉर्मेशन IRCTC के ऊपर। इसका चार्ट भी अगर आप लोग देखेंगे तो लगभग फ्लैट ही ये पिछले पाँच छः महीने के दौरान काम कर रहा है। तो एक ट्रिगर यहाँ पे अगर आप ये डाउनफॉल हुआ है तो यहाँ से जो है एक अगेन अगर ब्रेकआउट होता है इसका नॉर्थवर्ड डायरेक्शन में तो अच्छा खासा पैसा बन सकता है। Indian railway catering and tourism corporation company का नाम है। दूसरी बात करते हैं दोस्तों इलेक्ट्रिकल व्हीकल के बारे में। अगर इंडिया के अंदर मार्केट देखा जाए 2021 तक तो 1.45 बिलियन यूएसडी का है। ये ग्रो करके जो है 3.21 बिलियन यूएसडी का हो सकता है 2022 में, और 2022 से लेकर 2029 तक जो है 113 बिलियन यूएसडी का ये हो सकता है 66% की सीएजीआर के साथ, ऐसा फोरकास्ट लगाया जा रहा है। अब अगर इंडिया के अंदर इलेक्ट्रिकल व्हीकल का मार्केट ग्रोथ कर रहा है तो जाहिर सी बात है इसके में जो कंपनियां काम कर रही हैं उनको भी बेनिफिट होगा। पहले तो मैं आप लोगों को एयर वाइज यहाँ पे डेटा दिखाना चाहूँगा कि कितना ज़बरदस्त तरीके से ग्रोथ यहाँ पे दिखाई दे रही है। दो हज़ार उनतीस तक हर साल इंक्रीज़ आप लोगों को ये दिखाई दे रहा होगा ग्राफ की मदद से। तो अब मैं आपको कहना चाहता हूँ, एक कंपनी है महिंद्रा एंड महिंद्रा लिमिटेड, 1,60,000 करोड़ रुपए से ज़्यादा का इनका मार्केट कैपिटलाइजेशन है।
डिविडेंड यील्ड लगभग एक प्रतिशत के, sorry zero point nine zero percentage है। आर ओ सी ग्यारह प्रतिशत, रिटर्न ऑन इक्विटी चौदह प्रतिशत का, पैट जो है दो हज़ार दो सौ छिहत्तर करोड़ रुपए का, रिजर्व्स पचास हज़ार करोड़ के और तिरासी हज़ार करोड़ रुपए के यहाँ पे डेट है कंपनी के। पेट्रोस्की स्कोर भी सेवन का है। और कंपनी जो मैं कहना चाह रहा हूँ यहाँ पे अच्छा काम कर रही है। कंपनी ने अभी हाल ही में एक बहुत बड़ी घोषणा की है, वो आप लोगों को मैं बताना चाहता हूँ। महिंद्रा एंड महिंद्रा, ये जो कंपनी है दोस्तों, महिंद्रा ग्रुप की कंपनी है। Two wheeler, three wheeler, P V, C V, tractor and earth movers में ये कंपनी इंडिया में नाम रखती है। जी हाँ दोस्तों, महिंद्रा की गाड़ियाँ आप लोगों ने देखा होगा। और ईवी के बिज़नेस में अब इन्होंने बहुत बड़ा एक, इनको मतलब ये मान लीजिए अप्रूवल मिल चुका है, जिसके चलते अगले आठ सालों के दौरान ये बहुत ज़्यादा पैसा लगाने वाले हैं EV MARKET में। लगभग दस हज़ार करोड़ रुपए लगभग सात से आठ साल के दौरान ये इन्वेस्ट करने वाले हैं इलेक्ट्रिकल व्हीकल बिजनेस में महिंद्रा एंड महिंद्रा। और मैं कहना चाहता हूँ कि महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने इनको अप्रूवल दे दिया है, इंडस्ट्रियल प्रमोशन इनकी स्कीम है महाराष्ट्र गवर्नमेंट की, उसके तहत महिंद्रा एंड महिंद्रा को वहाँ पे अप्रूवल मिल चुका है दस हज़ार करोड़ इन्वेस्ट करने के लिए EV बिजनेस में। अब जब ये कंपनी इतना ज़्यादा यहाँ पे Investment कर रही है तो जाहिर सी बात है कि फ्यूचर में इस कंपनी को बेनिफिट तो होने वाला ही है इस बिज़नेस से, जिस तरह से ग्रोथ भी इस सेक्टर की दिखाई दे रही है। तो दोस्तों महिंद्रा एंड महिंद्रा दस हज़ार करोड़ रुपए इन्वेस्ट करेंगे। रिटर्न्स के मामले में कंपनी ने बहुत अच्छा काम किया है, LONG TERM में 6113% के रिटर्न्स बनाए हैं लंबे समय में, और अभी ये Share बारह सौ नब्बे रुपये के करीब ट्रेड कर रहा है। कोरोना काल में देखेंगे मात्र तीन सौ तिरसठ रुपये पे ये Share आया था और Multibagger रिटर्न्स वहाँ से भी इस कंपनी ने बना दिए हैं। तो लंबे समय के लिए इस तरह के Stocks को आप लोगों को रखना, रखना चाहिए, इनकी ऑर्डर बुक चेक करनी चाहिए, इनके प्लान्स चेक करने चाहिए, मैनेजमेंट क्या कह रहा है, फ्यूचर के इनके फोरकास्ट क्या हैं, जिस इंडस्ट्री में ये काम कर रहे हैं और उस इंडस्ट्री में ये कितना Investment कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें आप लोगों को स्टडी करनी चाहिए एज एन इन्वेस्टर। तो ये तो रहा दूसरा Share. तीसरी जो कंपनी है दोस्तों, छोटी कंपनी है। इस कंपनी का जो आईपीओ आया था पिछले एक डेढ़ साल के दौरान ही आया है। मार्केट कैपिटलाइजेशन एक हज़ार आठ सौ इकहत्तर करोड़ रुपए का है, आरओसी उन्नीस प्रतिशत का और रिटर्न ऑन इक्विटी सेवनटीन परसेंटेज का है। सेल्स ग्रोथ बारह प्रतिशत की, प्रॉफिट ग्रोथ नेगेटिव में है with comparison to previous financial year. Reserves तीन सौ सड़सठ करोड़ रुपए के और डेट जो है नाइन्टी वन करोड़ रुपीस का है। कंपनी के अंदर अगर मैं देखूं प्रमोटर की होल्डिंग, तो प्रमोटर की होल्डिंग फिफ्टी सिक्स परसेंटेज की है। और बात किया जाए कंपनी का नाम, तो स्टोव क्राफ्ट्स लिमिटेड कंपनी का नाम है। इसके ब्रांड्स दोस्तों आप लोगों को पता है, पिजन ब्रांड जो है इसका सबसे ज़्यादा जाना जाता है, पिजन ब्रांड। और गिल्मा इसका सेमी प्रीमियम ब्रांड है, ब्लैक एंड डेकर प्रीमियम भी इसका एक ब्रांड है।
और अब जो है ये कंपनी एलईडी बल्ब की मैन्युफैक्चरिंग भी करने लग गई है। प्रमोटर के पास यहाँ पे 56 परसेंटेज की शेयर होल्डिंग है। डीआईआई ने शेयर होल्डिंग इंक्रीज़ किया 9.83 और एफआईआई के पास 7.17 परसेंटेज की शेयर होल्डिंग, पब्लिक के पास 26 परसेंटेज। फाइनेंशियल ट्रेंड भी कंपनी का देखेंगे तो लगभग 1100 करोड़ रुपए के आसपास का रेवेन्यू जनरेट किया था कंपनी ने 2022 में और 60 करोड़ रुपीस के आसपास का प्रॉफिट भी बनाया है। लेकिन अपने ऑल टाइम हाई से ऑलमोस्ट 50 परसेंटेज के डिस्काउंट पे ये छोटा शेयर मिल रहा है, जो कि होम अप्लायंसेस के बिजनेस में अच्छी खासी जो है मार्केट इसने अपनी बना रखी है। इसको स्टोव क्राफ्ट लिमिटेड ने होम अप्लायंसेस की मैन्युफैक्चरिंग ये कंपनी करती है। मेनली इसका ब्रांड अगर आप लोग देखेंगे तो पिजन ब्रांड है। और साथ ही साथ दोस्तों डिस्क्रिप्शन में अपस्टॉक, Zerodha, Angel One इन तीनों के लिंक दिए गए हैं। तीनों के लिंक पे क्लिक कीजिए, अकाउंट ओपन कीजिए और एंजॉय कीजिए इन तीनों की सर्विसेज। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।